कि इस वीडियो में मैं आज आपको कि सीवेसी क्लास्टेन इंचेर्टी का एक्सेसाइज नॉम्बर 1.1 सॉल्ब करके दिखाऊंगा पहला कोस्टेन है यूज यूक्लीड टीविजन एल्गोरिदम तुफाइंड दा एईची एप आप 135 एंड 225 इसका तो पहले मैं लिकाल चुका हूं तो इसलिए मैं दूसरे का लिकाल के दिखाता हूं देखिए कैसे करते हैं सॉल्ब इसका अब से पहले देखेंगे 196 और 38220 में कौन बढ़ा है तो इसली देखने में मिल रहा है हम लोग को 38220 जो गेटर देन है 196 तो 38220 is greater than 196 तो देखिए हम लोग क्या करेंगे 196 से जो है जो हम लोका टर्म है 38220 इसको डिवाइट करेंगे तो यह हम लोग का पहला है का 196 यह वान से गया तो माइनस करके आ रहा है हम लोग का तो यहां से तूले लेंगे एक तो यह हम लोग का आएगा वान सेवेन शिक्स फूर जो की नाइन से जी बैट हो लोगा अब यहां पर आएगा रिमाइंडिंग् पर नाइन तो रिमाइंडिंग बस रहा है हम लोग का 98 और यह 0 यहां पर क्यारी हो जाएगा तो 196 इंटू 5 करते हैं तो हम लोग का आएगा 980 तो यह यहां पर हम लोग का तो इसका यह यह जो हम लोग का 38220 था यह हम लोग से डिवाइड हो जा रहा है इसका मतलब यहां पर हम लोग का hcf हो गया hcf equals to 196 तो चलिए हम लोग नमबर 3 देखते हैं नमबर 3 इसमें कौन सा बढ़ा है इसमें 225 बढ़ा है तो 225 शोरी 225 नहीं यहां पर 867 गेटर इस गेटर तन 225 देखिए हम इसे कहले शॉल्प करते हैं 225 से 867 को डिवाइड करेंगे यह 675 होगा और ती से डिवाइड होड़ा है तो रिमाइंडर कितना बच रहे है तो तो नाइन वान नाइन टो लोक डिमाइंडर बच रहे है अब जो रिमाइंडर बच रहे है उससे यह हम लोका जो टू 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 फाइब था अतलब जो डिविजर था उसको डिवाइड करेंगे यह देखिए तो सिंप्ली दिखने में मिल रहा है लोग को 192 वान डाइम से जाएगा तो आगया वान थ्री यह आगया थ्री तो 33 होड़ा है रिमेंडर अपीर से डिवाइड करते हैं किसको डिवाइड करेंगे 192 को डिवाइड करेंगे 192 शोरी 192 यह आगा 165 5 ताइम स्क्राइड करेंगे तो रिमाइंडर बचाहा हम लोग का ना बचाहा सेवें तो 27 अब 27 से 33 को डिवाइड करेंगे यह देखिए 33 तो 27 one times me again one you might make it now just six up six say 27 to divide करेंगे देखिए 27 तो यह 24 आया क्ना टाइम स्क्राइम स्क्राइब टाइमस त्री अभी में डिवाइड करेंगे त्री से 6 को डिवाइड करेंगे कितना आया है हम लोग का यह टू टाइम से मैस कर गया तो हम लोग का जो लास्ट डिवीजर जो है मतलब 3 यह होगा हम लोग का एट सेफ देरफोर एट सी वर्स टू थ्री है होब यह सोलिशन आपको समझ में आया होगा अगर नहीं आया हो तो कमें बॉक्स में जरू कमेंट किजिएगा तो चलिए हमारा नेक्स्ट कुस्टिन में मूप किया जाएं कुस्टिन नमर टू में क्या बोला है शो देट एट एनी पॉजिटिव और इंटिजर इस ओप दो फॉर्म इस कुस्टिन को सॉलप करने से पहले हम लोग को यूट्लीट डिविजन लें मा क्या होता है वो जानना चुरूरी है तो चलिए यूक्लीट डिविजन लेमा क्या होता है देखा जाए मैं एक एक्सांपल लेता हूं सापोस 24 से हमको 200 को डिवाइट करना है तो 24 हम लोग क्या आगया डिविजर और 200 होगा हम बका डिविदेंट तो यहां पर देखिए तो यह पहले किस से डिवेड होगा 24 इन्टू 24 इन्टू 8 करते हैं तो हम लोग आता है 192 तो रिमांडर कितना बचरा हम लोग का रिमांडर बचरा हम लोग का एक तो देखिए 200 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं तो यहां पर 200 होगे हम लोग का डिविदेंट और डिविदेंट को हम लोग युक्लिट लेमां युक्लिट दिविजन लेमां में यह से डिनोट करते हैं और 24 होगे हम लोग का डिविजर डिविजर को हम लोग B से लिनोट करते हैं और 8 होगे हैं आपर कोसेंट को हम लोग Q से लिनोट करते हैं प्लास एट एट होगे हम लोग का डिमाइंडर इसको हम लोग आर्स करते हैं यह तो था हम लोग का बेसिक कॉंसेट जो हम लोग को पहले से पता था लेकिन इसी को यह प्लिट डिविजन लेमा बुला जाता है मैंने यहाँ पर एको इंटीजर लिया है और बी को सीक्स लिया है को सिंट के अकॉर्टिंग बीको सीक्स लिया है ना हम लोग यहाँ पर यूप्लिट डिविजन यूप्लिट अलगोरिदम एप्लाइ करेंगे लिखते हैं ना यूप्लिट्स यूप्लिट हेलगोई दो में अप्लाइ करके अम लोग को मिल रहे एक वर सुछ इसक्व प्लासर यहाँ पर यहां पर हमारा क्या हो रहा है क्यों इस गेटर देन और इक्वार्स जीरो एंड आर इस गेटर देन और इक्वार्स जीरो बट लेस देन सिक्स क्योंकि यहां पर सिक्स होगे हम लोग कब बी और बी डिवीजर को हम लोग बी लेते हैं तो डिवीजर रिमाइंडर से अल्वेस बढ़ाई होगा हम लोग को यह पता है एंड आर इक्वार्स टू जीरो कामा वान टू थ्री फोर फाइब मतलब जीरो हमारा जीरो से शीक्स का बीट्वीन में कुछ भी हो सकता है विद जीरो सोरी आर हमारा जीरो टू सीक्स का बीट्वीन में कुछ भी हो सकता है जीरो वान टू थ्री फोर फाइब यह होगा हम लोग का आर का बैलू नाओ मैं इस एक्विशन में आर का बैलू जीरो वान टू थ्री फोर फाइब फूट करने वाला हूं इस एक्विशन में आर का बैलू जीरो वान टू थ्री फोर फाइब पूट करके देखते हैं किसमें हम लोग का बैलू इविन आ रहा है और किसमें और आ रहा है चलिए एक्वाल स्टू शिक्स क्यू प्लास जीरो चूंकि आर के भलो जीरो ले रहे हैं तो एजीरो हम लोग यहां पह लिखता हैं तो होगी हम लोग का 6 q here 6 is divisible by 2 so it is a even number क्योंकि 6 हमारा जो है वो 2 से divisible है तो हम लोग का यह हो गया even number अब आर का हलो वान लेते हैं तो यह 1 equals to 6 q plus 1 equals 6 q plus 1 हो गया और इस एक्येशन में 6 हम लोग का 2 से divisible है बट 1 is not divisible by 2 तो हम लोग का 6 हो गया even और 1 हो गया odd तो यह टिसा even number sorry it's a odd number next a2 equals to 6 q plus 2 here 6 is even but 2 is sorry 6 and 2 both are even number तो यह हो गया हम लोग का एक even number तो यहाँ तो यह टू हो गया हम लोग का even next a3 equals to 6 q plus 3 यहाँ पे 6 even but 3 is a odd number तो यह हम लोग का हो गया odd number similarly a4 is a even number and a5 is a odd number तो हम लोग बोल सकते हैं since 6 q plus 1 since 6 q plus 1 or 6 q plus 3 or 6 q plus 5 are the odd numbers यह हमें प्रूब करना था और यह प्रूब हो चुका है लेकिन यहाँ पे हम लोग को स्टेट्मेंट्स यहाँ पे लिखना परेगा यहाँ पे भी सेम स्टेट्मेंट दिखना होगा और a4 का value लिखाल के दिखाना होगा क्या होगा हम लोग का 6 q plus 4 a5 का होगा 6 q plus 5 तो ऐसे गर क्या हम लोग को according wise लिखना होगा तो चलिए next question में मूप किया जाए next question में मारा क्या बोला है an army contingent of 616 member is to march behind an army band of 32 members 32 members in a period the two groups are to march in the same number of columns what is the maximum number columns in which they can march तो इसके लिए इसको solve करने के लिए हम को कुछ नहीं करना है सिर्फ ह से लिकालना है इसका और इसका तो हम लोग को मिल जाएगा maximum number क्या है HCF of 616 and 32 will give the maximum number in which they can march तो इसके HCF लिकालने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा देखिए 32 divide by 616 32 1 जा 2 रिमांडर इस 29 क्या होगा 296 32 9 288 रिमांडर इस 8 अब रिमांडर क्या वाच हम लोग का 8 तो यह जो 32 है वह दिविदेन का जगा में चला आएगा 32 तो 32 फोर्ट जा श्री फोरेट जा 32 यह हम लोग का मैस कर गया 34 देरफ़र दे मैक्सिमम नंबर को फोर्ट टू एट आयोब यह सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा अगर नहीं आया हो तो कॉमें कॉमें बॉक्स में कॉमें जरूर कीजेगा तो नेक्स्ट कॉस्टिन देखते हैं हम लोग नोग नेक्स्ट कॉस्टिन में क्या बोला है यूस यूक्लिट्स डिविजन लेमा तो शो दाट स्क्वायर अप एनी पोजिटिव इंटिजर इस आइदर अप फॉर्म 3m 3m और 3m और 3m प्लस 1 और सम इंटिजर m फर सम इंटिजर m तो इसको भी हम लोग को नंबर 2 जैसे ही करना होगा चलिए तो स्टार्ट किया जाए लेट a be any positive इंटिजर and b equals to 3 therefore a equals to 3q plus r q is greater than or equals to 0 and r is greater than or equals to 0 but less than 3 3 यह थाम लोग का condition next and r equals to 0,1 1,2 1,2 1,2 a 0 equals to 3q plus 0 equals to 2 3q 3q then a1 equals to 3q plus 1 then a2 equals to 3q plus 2 then a2 equals to a2 a2 and two two happen a3 a2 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 equals to 3 Q's whole square equals to 9 Q square this equals to 3 into 3 Q square next a 1 square equals to 3 Q plus 1 square 2 I am look at it plus because of formula it is 9 Q square plus 2 to 3 6 Q plus 1 so here I am look at the common system you don't know look at 3 common zero to 3 Q square plus 2 Q plus 1 next a 2 equals a 2 square was to 3 Q plus 2 square 9 to square plus it is a 4 C to 3 to the 6 6 to the 12 Q plus 2 to the 4 to is come look at it as a time 9 Q square plus 2 Q plus 3 plus 1 for come look 3 plus 1 except time then I am look at it as a 3 common zero to 3 3 Q square plus 4 Q plus 1 plus 1 now I am look at it as a 3 Q square plus 1 to get 3 into it similarly is poor term because I am looking at it 3 again in plus 1 similarly not even looking at it 3 into it plus 1 term I am looking at it 3 in 3 in plus 1 now I will be 3 in plus 1 now I will be 3 in plus 1 I am looking at it and R equals to 0 and 1 first equation in A0 means R value is 0 and A1 means 1 x1 x1 x2 x1 x1 x2 x3 x2 x2 x1 x2 x2 x3 x4 x3 इसके बाद आप लोग ये statement दिख देजएगा, it can be said that the square of every integer is either the form of 3m और 3m plus 1, ये आप लोग अपना language में भी लिख सकते हैं, इसका बाद जम लोगाने, फाइब नंबर question है, ये जो फाइब नंबर question है, इसमें हमारा क्या बोला है, use Euclid's division lemma to show that the cube of any positive, that any positive integer is of the form 9m, 9m plus 1 और 9m plus 8, ये भी हमारा question 4 जैसा ही है, इसका अगले वाले में square बोला था, यहाँ पर cube बोला है, तो cube से आप लोग solve करने कुछिस कीजिएगा, अगर हो जाए तो ठीक है, ना हो तो comment box में comment कर दीजिएगा, नेक्स वीटियो में मैं इसको अप्लेट कर दूँगा, थेंक्यू फ्रेंट्स फर वाचिंग दिस वीडियो, और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब और अगर कहीं पर समझ में ना आया हो, तो प्लीज, comment box में comment कीजिएगा,